हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? बढ़िया। ओके, लास्ट लेक्चर में एक्सरसाइज 2.2 के सम नंबर 2 के 5 सम्स किए थे, है ना। चलो अभी आ जाओ सम नंबर 6 पे, ठीक है। चलो उसमें हमें दिया हुआ है 4 कॉमा वन, तो उसमें हमें क्या करना है, हमें पता है हमें क्या दिया हुआ है, alpha plus beta is equal to 4 दिया हुआ है and alpha into beta is equal to 1 दिया हुआ है। ओके, हमें क्या फाइंड करना है, हमें Polynomial फाइंड करना है p of x is equal to a x square plus b x plus one, sorry plus c. Okay done. चलो तो सबसे पहले हम क्या करते थे, हम पहले ले लेते हैं अल्फा प्लस बीटा, क्या दिया हुआ हमें 4, लेकिन उसका फॉर्मूला हमें पता है क्या है, minus b upon a. Okay चलो उसके is equal to k assume कर लेते हैं, ठीक है। चलो उसको अभी लाइन में पुट करते हैं, minus b upon a is equal to 4, denominator में कुछ नहीं मतलब 1 लिख सकते हैं, is equal to also k. Okay अभी इसको क्रॉस में ले ले, चलो so minus b upon 4 is equal to a upon 1 is equal to k. Okay बोलो क्लियर बेटा। चलो इंडिविजुअल अभी के दे दो, so minus b upon 4 is equal to k and a upon 1 is equal to also k. Okay done. चलो so b is equal to 4 को क्रॉस में ले लेते हैं, 4 इंटू के फोर के, माइनस है मल्टीप्लीकेशन में तो माइनस भी सामने जाएगा, तो बी की वैल्यू हमें मिल गई क्या, माइनस फोर के। चलो 1 को क्रॉस में ले लेते हैं, 1 इंटू के के। ओके तो यहाँ पे हमें ए और बी मिल गया। ओके अभी हमें क्या चाहिए, सी, तो उसके लिए हमारे पास अल्फा इंटू बीटा है, अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू क्या, क्या दी हमें, 1 दिया है। ओके लेकिन उसका फॉर्मूला भी हमें पता है क्या है, सी अपॉन ए। बोलो डन बेटा। चलो ए को क्रॉस में ले लेते हैं, सी को सब्जेक्ट बनाते हैं, c is equal to a into one a, तो ए की वैल्यू क्या, k, so c is equal to also k, तो हमें यहाँ पे सी भी मिल गया। ओके डन। तो अभी हमारे पास क्या Polynomial हमें चाहिए, तो Polynomial हमारे पास है p of x is equal to a x square plus b x plus c. Okay चलो ए हमारे पास क्या है, k, x square as it is, b क्या है हमारे पास माइनस फोर के, सो माइनस फोर के एक्स तो है ही, और प्लस सी मतलब के। बोलो यहाँ से के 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 कॉमन, तो क्या बचा x square minus four x, यहाँ पे कुछ नहीं मतलब प्लस वन। ओके डन। यहाँ पे हमें कंपलसरी क्या लिखना होगा, k not equal to 0।
बोलो, पता चल गया बेटा, क्लियर नहीं इतना, पक्का ना? ठीक है, तो ये हमें Polynomial मिल गया। ओके, बोलो डन बेटा। ओके, अभी अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीट अल्फा इंटू बीटा दिया हो तब हमें Polynomial फाइंड करना कैसे करना है हमें पता चल गया। ओके डन। चलो तो अभी आगे बढ़ते हैं। अभी हमें डिवीजन करना है। Okay, division of polynomials. Normal हम वैल्यूज का डिवीजन हम करते आए अभी तक, ठीक है। अभी हमें Polynomial का डिवीजन करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे वो स्टार्ट करते हैं। ओके चलो एक काम करते हैं कि एग्जांपल लेते हैं। हम पहले डिवाइड करते हैं 27 डिवाइडेड बाय 5। ओके चलो तो हम क्या करते हैं, 27 के नजदीक पहुंचते हैं किससे, 5 के टेबल में। सो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अभी क्या बचा, तो 27 माइनस, यहाँ पे क्या करते हैं हम, माइनस ट्वेंटी फाइव मतलब 2। ओके ऐसा हम करते हैं, ठीक है डन। तो वैसा ही हमें पॉलिनोमियल्स के लिए करना है। ओके तो क्या करना है वो मैं आपको सिखाता हूँ। ओके चल हम पहले ले लेते हैं example number six. Example number six, okay उसमें हमें दिया हुआ है पी ऑफ एक्स, मतलब जिसको हमें डिवाइड करना है। P of, P of x को क्या बोलेंगे, जिसको हमें डिवाइड करना है, वो दिया हुआ हमें two, two x square plus three x plus one, ये हमें दिया हुआ है। और हमें जी ऑफ एक्स दिया हुआ है, मतलब जिससे हमें डिवाइड करना है, मतलब जिससे हमें डिवाइड करना है वो जी ऑफ एक्स हमें दिया हुआ है एक्स प्लस टू। ओके हमें ये दोनों पॉलिनोमियल्स दिए हैं, ठीक है। अभी हमें डिवीजन मेथड अप्लाई करना है। ओके तो हम क्या करेंगे, तो जिसको डिवाइड करना है वो हम, हमें पता है, हम यहाँ पे इसके अंदर लिखते हैं। ओके तो हम चेक करेंगे सबसे पहले कि यहाँ पे हमें लिखना स्टार्ट करना है, उससे पहले हम चेक करेंगे कि इसकी मैक्सिमम पावर कितनी है। ओके चलो जो Polynomial दिया हुआ है जिसको हमें डिवाइड करना है उसमें मैक्सिमम पावर कितनी है, 2। तो आपको अभी याद रखना है अगर मैक्सिमम पावर 2 है तो उसके डिसेंडिंग ऑर्डर में सारे के सारे पावर्स मुझे चाहिए। मैक्सिमम पावर 2 मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में 2 1 0, ये तीन पावर हमें चाहिए। मतलब एक्स स्क्वायर वाला टर्म, एक्स वाला टर्म और जीरो पावर मतलब कांस्टेंट टर्म, इतने हमें टर्म्स चाहिए, ठीक है। चलो तो पहले हम एक्स स्क्वायर वाला टर्म लिख देते हैं, मैक्सिमम जो है वो लिखना है। ओके तो टू एक्स स्क्वायर मिल गया। अभी उसके बाद वन पावर वन वो वाला टर्म हमें चाहिए, मतलब एक्स वाला टर्म, तो वो भी हमारे पास है। और उसके बाद अभी कांस्टेंट टर्म चाहिए तो वो भी हमारे पास है।
ओके तो अभी हमें सब कुछ दिया हुआ है तो हमें कोई चिंता नहीं, अंदर का Polynomial हमारा सेट हो गया। ओके अभी जिससे डिवाइड करना है वो देखो तो उसमें भी सेम वे चेक करना है हमें, उसकी मैक्सिमम पावर क्या है यहाँ पे? वन तो वन एंड ज़ीरो दो पावर वाले टर्म्स चाहिए। तो x वाला टर्म हमारे पास है ज़ीरो पावर मतलब कि कांस्टेंट टर्म भी हमारे पास है। यानी कि हमारी दोनों पॉलिनोमियल्स सेट हो गई। ओके डन तो अभी हम डिवीज़न स्टार्ट करते हैं, ठीक है? उसके बाद ही हमें डिवीज़न स्टार्ट करना है, वो चेक करना ही करना है। ओके चलो तो अभी एक काम करते हैं, जो Polynomial को डिवाइड करना है, जो उसका फ़र्स्ट टर्म क्या है हमारे पास? टू एक्स स्क्वायर तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या लेंगे? टू एक्स स्क्वायर जिससे डिवाइड करना है उसका फ़र्स्ट टर्म क्या है? एक्स तो अपॉन एक्स बोलो x x cut so answer is two x तो ये जो हमें डिवीज़न मिला, उसको हम यहाँ पे पुट करेंगे। ओके तो यहाँ पे लिखा मैंने टू एक्स बेटा नॉर्मल हम वैल्यूज़ का डिवीज़न करते हैं तो यहाँ पे क्या करते हैं हम फाइव इंटू फाइव मतलब इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन करते हैं। तो यहाँ पे भी सेम वे इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन करना है। ओके चलो so two x into polynomial तो करते हैं। Two x into x plus two okay चलो मल्टीप्लीकेशन करो। टू वन जा two x into x x square two two जा फोर एक्स बोलो डन बेटा क्लियर इतना? चलो तो अभी ये जो मल्टीप्लीकेशन मिला, वो हम यहाँ पे पुट करेंगे। क्यों? यहाँ पे देख लो। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव बोलो यहाँ पे पुट किया तो यहाँ पे भी सेम वे इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन हमें यहाँ पे पुट करना है। तो हमें मल्टीप्लीकेशन क्या मिला? Two x square plus four x okay चलो, अभी नॉर्मल डिवीज़न में हम क्या करते हैं? इन दोनों का मल्टी सब्सट्रैक्शन करते हैं twenty seven minus twenty five ठीक है ना? तो यहाँ पे भी हमें इन दोनों का सब्सट्रैक्शन करना है। तो सब्सट्रैक्शन के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? जो सेकंड Polynomial है, उसकी साइन चेंज करनी पड़ेगी। प्लस है तो माइनस प्लस है तो माइनस। बोलो कट। चलो three minus four minus one. तो एक्स तो है ही। यहाँ से अब अभी नेक्स्ट टर्म हम नीचे पुट करते हैं प्लस वन। ओके चलो अभी यहाँ पे क्या बचा? माइनस एक्स फ़र्स्ट टर्म। तो यहाँ पे हम लिखते हैं क्या? माइनस एक्स अपॉन इसका तो फ़र्स्ट टर्म एक्स है ही। बोलो क्लियर चलो x x cut answer is minus one. बोलो डन बेटा। तो यहाँ पे अभी क्या पुट करना है हमें? माइनस वन।
साइन के साथ इंक्लूडिंग साइन हमें वैल्यू पुट करनी है। ओके चलो तो अभी माइनस वन को इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं। चलो करो। Minus one into x plus two plus minus minus one into x x plus minus minus two one two तो ये जो मल्टीप्लीकेशन आया, उसको हम यहाँ पे पुट करेंगे। चलो करो। Minus x minus two okay चलो साइन चेंज करते माइनस है तो प्लस माइनस है तो plus cut one plus two three okay यहाँ पे हमें स्टॉप कर देना है। क्यों? जिससे डिवाइड करना हो, उसमें जो वेरिएबल की जो मैक्सिमम पावर होगी, उससे कम यहाँ पे रिमाइंडर में पावर बची मतलब वहाँ पे स्टॉप हो जाना। यहाँ पे एक्स की पावर वन है तो यहाँ पे कांस्टेंट टर्म आ गया, उससे कम वन पावर से कम वन पावर से कम तो ज़ीरो पावर ज़ीरो पावर मतलब कांस्टेंट टर्म तो यहाँ पे कांस्टेंट टर्म आ गया तो यहाँ पे हमें डिवीज़न स्टॉप कर देना है। बोलो क्लियर पता चला अभी? पक्का आएगा ना इतना डिवीज़न में क्या क्या किया पता चला आपको? पक्का ना बेटा? ओके चलो, अभी एग्जांपल नंबर 7 स्टार्ट करते हैं, ठीक है? ओके तो एग्जांपल नंबर 7 में हमें क्या बोला हुआ है? पी ऑफ़ एक्स हमें दिया हुआ है, P of x is equal to three x cube plus x square plus two x plus five. Okay, जिससे हमें डिवाइड करना है वो जी ऑफ़ एक्स हमें दिया हुआ है, g of x is equal to one plus two x plus x square. Okay, हमें ये दोनों टर्म दिए हुए हैं, ठीक है। चलो अभी हमें क्या करना है, पहले तो Polynomial सेट करने हैं। ओके, तो चलो Polynomial हम सेट करते हैं। चलो पहले तो जिससे डिवाइड करना है, जिसको डिवाइड करना है वो अंदर लिखना है हमें, तो उसमें चेक करो मैक्सिमम पावर कितनी है, तो यहाँ पे मैक्सिमम पावर थ्री है, मतलब उसके डिसेंडिंग ऑर्डर में सारे के सारे टर्म्स हमें चाहिए। ओके, चलो मैक्सिमम पावर थ्री यानी कि थ्री टू वन ज़ीरो इतने पावर वाले टर्म्स हमें चाहिए। ओके, चलो तो मैक्सिमम पावर थ्री वाले टर्म्स पहले लिखते हैं, थ्री एक्स क्यूब। अभी उससे कम मतलब स्क्वायर वाला टर्म, मतलब वो भी हमारे पास है, वो भी हमें लिखा। अभी एक्स वाला टर्म वो भी हमारे पास है, वो भी लिख दिया। अभी ज़ीरो पावर मतलब कांस्टेंट टर्म, तो वो भी हमारे पास है। बोलो डन। तो हमने अंदर का Polynomial सेट कर दिया, ठीक है। अभी जिससे डिवाइड करना है उसकी बारी, तो हमें जी ऑफ़ एक्स से डिवाइड करना है, उसमें मैक्सिमम पावर कितनी दी हुई हमें, टू है ना, तो मैक्सिमम पावर टू है, यानी कि सबसे पहला टर्म हमें मैक्सिमम पावर वाला लिखना है टू, मतलब एक्स स्क्वायर। तो अभी उसका मतलब क्या हुआ कि टू वन ज़ीरो इतने टर्म्स हमें चाहिए। तो एक्स स्क्वायर के बाद आएगा वन पावर वाला टर्म मतलब कि टू एक्स इंक्लूडिंग साइन, और उसके बाद ज़ीरो पावर वाला टर्म मतलब कांस्टेंट वैल्यू, वो भी हमारे पास है वन।
तो वो भी हमने लिख दिया। ओके बोलो दोनों दोनों Polynomial सेट हो गई। ओके अभी हमें क्या करना है? डिवीज़न स्टार्ट करना है। तो चलो, ये जो टर्म है उसका फ़र्स्ट टर्म कौन सा है? Three x cube divided by जिससे डिवाइड करना है उसका फ़र्स्ट टर्म कौन सा है? एक्स स्क्वायर ओके चलो x square x square cut so answer is three x okay तो हमें यहाँ पे क्या पुट करना है अभी? थ्री एक्स ओके बोलो क्लियर इतना? चलो तो अभी क्या करना है? थ्री एक्स को इसके साथ मल्टीप्लाई करना है। चलो सो मल्टीप्लाई करते हैं। Three x into x square plus two x plus one चलो थ्री वन जा three x into x square x cube three two जा six x into x x square three one जा three x as it is हो गया मल्टीप्लीकेशन चलो वो पुट करते हैं यहाँ पे। चलो three x cube plus six x square plus three x ये यहाँ पे पुट किया। अभी हमें क्या करना है? सब्सट्रैक्शन करना है। बोलो प्लस है तो माइनस प्लस है तो माइनस प्लस है तो माइनस ओके कट बोलो one minus six minus five x square two minus three minus x okay चलो अभी इसको नीचे पुट करना है तो प्लस फाइव बोलो डन बेटा। तो अभी इसका फ़र्स्ट टर्म क्या मिला हमें? Minus five x square divided by जो इसका फ़र्स्ट टर्म क्या है? एक्स स्क्वायर बोलो x square x square cut क्या बचा? माइनस फाइव तो ये माइनस फाइव यहाँ यहाँ पे हमें पुट करना है including sign so minus five okay अभी माइनस फाइव को यहाँ से Polynomial से मल्टीप्लाई करना है हमें, ठीक है? चलो मल्, चलो मल्टीप्लाई करते हैं। Minus five into x square plus two x plus one okay चलो plus minus minus five x square plus minus minus five two जा ten x plus minus minus five one जा फाइव ओके चलो ये जो आंसर मिला उसको यहाँ पे पुट करते हैं अभी। चलो so minus five x square minus ten x minus five okay बोलो क्लियर बेटा? चलो माइनस है तो प्लस माइनस है तो प्लस माइनस है तो प्लस कट माइनस वन कुछ नहीं मतलब वन बोल सकते हैं ना एक्स है तो तो minus one plus ten plus nine x plus minus minus ten minus one nine bigger value की साइन पॉजिटिव ओके चलो five plus five ten okay बोलो क्लियर तो अभी हमारे पास क्या बचा? Nine x plus ten ओके डन चलो तो यहाँ पे जिससे डिवाइड करनी थी वो Polynomial की पावर के मैक्सिमम पावर कितनी है? एक्स स्क्वायर अभी हमारे पास क्या बचा? नाइन एक्स मतलब यहाँ पे जो स्क्वायर वाला टर्म था, उससे यहाँ पे पावर कम हो गई। उसका मतलब यहाँ पे हमें स्टॉप हो जाना है। बोलो क्लियर बेटा? पक्का ना? पता चला ना? ठीक है तो ये हुआ Polynomial का डिवीज़न ओके चलो, इसमें हम ये टर्म जो लिखा है हमने, उसको हम क्या बोलेंगे? पी ऑफ़ एक्स ओके ये टर्म को हम क्या बोलेंगे? जी ऑफ़ एक्स ओके यहाँ पे हमें जो मिला उसको क्या बोलेंगे? क्यू ऑफ़ एक्स और यहाँ पे जो बच्चा उसको क्या बोलेंगे हम? Are of x reminder बोलो डन बेटा। P of x g of x q of x r of x ये आपको याद रखना है। पीछे काम आएगा, बोलूँगा मैं। इतना पता चला अभी, पक्का ना? डिवीज़न में क्या करना है पता चला। खास आपको क्या ध्यान रखना है अभी, जो मैक्सिमम पावर है, उसके डिसेंडिंग ऑर्डर में सारे के सारे टर्म आपको चाहिए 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 मतलब चाहिए। ओके बोलो क्लियर ना इतना? डन पक्का? ये दोनों सम डिवीज़न में पता चला आपको? डन ना बेटा? ओके इतना लग, इतना इतना रखते हैं। ओके ये तीनों सम्स दो डिवीज़न का और वो लास्ट वाला जो सम था वो आपको थ्री टाइम्स करने है। ओके डन ना बेटा? पक्का? Hundred percent? Okay thank you.